Hello everyone, welcome to free study. So 25 June 2021 के करंट अफेयर्स करेंगे यूपीएससी को ध्यान में रखते हुए प्रीलिम्स एंड मेंस। इसके साथ साथ आप ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना आपको नहीं भूलना है। तो क्या क्या आज हम पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले देख लेते हैं जीएस पेपर टू में हम देखेंगे कि रैंक्ड चॉइस वोटिंग क्या होती है एंड किस तरीके से डेब्यूट हुआ है न्यूयॉर्क के मेयोरल पोल्स के अंदर, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। डेल्टा प्लस अपने इंडिया का है, डेल्टा एंड कप्पा जो वेरिएंट है, तो अभी उसका नया म्यूटेशन हुआ है क्योंकि जो वायरस होता है वो बार बार अपने आप को चेंज करता रहता है। तो अभी उसका जो नया म्यूटेशन आया है that is K four one seven N, उसके बारे में देखेंगे। Then हम देखेंगे इंडियन ओशियन रीजन में इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर से रिलेटेड न्यूज़ है। Then tax inspectors without borders programme क्या है। जीएस पेपर थ्री में देखेंगे कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने आ, किस तरीके से गूगल को कहा है कि वो अनफेयर बिजनेस प्रैक्टिसेस यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप कुछ सर्च करते हैं तो वो वही शो करते हैं आ, जिनका उनके साथ कोई कोलैबोरेशन होता है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का मेन एम यही रहता है कि कंपटीशन बना रहे, तो इसीलिए उनको देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है गूगल के साथ। Then देखिए एक ये भी न्यूज़ है कि जो हम सोच रहे हैं कि क्लाइमेट क्राइसिस इतना होगा, वो हो सकता है उससे भी पहले आ जाए, मतलब समय से पहले भी आ सकती है क्लाइमेट क्राइसिस, तो वो भी देखेंगे। Then Suez canal, pygmy hogs देखेंगे, सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडाइंस भी देखेंगे। तो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, आप इसकी क्विज एंड मेंस की आंसर राइटिंग इनसाइट्स आईएएस की वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं, ठीक है। आपको सभी पॉइंट्स वहाँ पर मिल जाएंगे, क्विज भी मिल जाएगी, मेंस के क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। सबसे पहले देखते हैं कि न्यूयॉर्क जो सिटी है उन्होंने मायोरल पोल्स के लिए रैंक्ड चॉइस वोटिंग की है। अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे मान लीजिए आपको कोई पसंद आता है, जैसे for example A B and C D है, तो आप इनके अंदर आप रैंक दे सकते हैं कि सबसे पहले मुझे सी पसंद है, फिर मैं डी को देखना चाहता हूँ, मतलब इस पोस्ट पे, फिर ए को, फिर बी को। So this is ranked based choice. तो रैंक्ड बेस्ड चॉइस क्या है? रैंक्ड बेस्ड चॉइस यही है, या रैंक्ड चॉइस वोटिंग यही है जहाँ पे कैंडिडेट्स को ये अलाउ होता है कि आप मतलब अपनी प्रेफरेंस दें, टॉप को ना चूज करके, बल्कि आप ये देखें कि हम पहले इसको प्रेफर करते हैं, then this, then that, then this, ठीक है। तो न्यूयॉर्क सिटी जो होगी वो अपने टॉप फाइव को इस तरीके से रैंक कर पाएगी। Though voters are not required to choose five, ठीक है। तो फाइव के फाइव को चूज करने की जरूरत नहीं है, आप रैंक दे सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा, देखो रैशनली क्या है, ranking candidates is far more complimented, क्योंकि देखो अगर आपको बोला है कि कौन विनर, तो आपने एक का नाम ले दिया, रैंक देने को बोला जाए तो आपको पांचों के पांचों लगाने होंगे, ठीक है। तो एडवोकेट्स का लेकिन फिर भी ये बिलीव है कि हो सकता है कि ये थोड़ा और फेयर काम करे, थोड़ा और एक्यूरेटली काम करे। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपको बोला जाए बनाना, एप्पल, ग्रेप्स, तो आपने कहा कि मुझे ग्रेप्स पसंद है, उसके बाद मुझे एप्पल पसंद है, उसके बाद मुझे बनाना पसंद है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। अब मान लीजिए अगर सिर्फ ये पूछा जाए सबसे ज़्यादा क्या पसंद है, तो तो सिर्फ एक ही ऑप्शन हुआ ग्रेप्स। लेकिन मान लीजिए अगर फॉर एग्जांपल मार्केट में ग्रेप्स नहीं है तो ये एक प्रेफरेंस हमें पता चल जाएगा कि हाँ ग्रेप्स के बाद जो पर्सन है उसको एप्पल भी पसंद है, तो एक तरीके से वो अपनी जो प्रेफरेंसेज हैं उसको क्लियरली बता पाएगा, तो ये इसका फ़ायदा होगा। नाउ अगर मान लीजिए किसी को 50% से ज़्यादा वोट मिलती है तो वही जीत जाएगा। अगर 50% से कम वोट मिलती है तो फिर सेकंड राउंड होगा। फिर सेकंड राउंड के अंदर दोबारा से क्या होगा, जिसको कम वोट्स मिले हैं उसको हटा दिया जाएगा। तो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन चलता रहेगा, मतलब तब तक इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन चलता रहेगा जब तक कोई चीज़ को 50% प्लस वन ना मिल जाए। ओके, देन देखिए 20 और जुरिस्डिक्शंस है, मतलब जहाँ पे इनको यूज़ किया जाता है, एंड यही जो फॉर्मूला है वो ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड, माल्टा भी यूज़ करते आए हैं। नॉर्दर्न आयरलैंड, न्यूजीलैंड, स्कॉटलैंड ने भी इस मेथड को यूज़ किया हुआ है। नाउ इसके फेवर में क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं कि इसका मतलब विनर को मेजॉरिटी मिलेगी, मोस्ट वोट्स वाला ही क्या करेगा, जीतेगा। दूसरी बात, मोर मॉडरेट कैंडिडेट्स, मतलब ये नहीं है कि देखो एक्सट्रीम क्या होता है, फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए पानी बहुत एक्सट्रीम हाई है, एक्सट्रीम हाई मीन्स कि आप उसको टच भी नहीं कर सकते हो। मॉडरेट हाई का मतलब क्या होता है कि आप उसको हल्का हल्का आप उसके अंदर हैंड डिप करके देख सकते हो। तो थोड़े मॉडरेट कैंडिडेट्स आएँगे, मतलब बिल्कुल एक्सट्रीम जो होता है ना वो कभी भी अच्छा नहीं होता। And it is less likely, बहुत कम ऐसा होगा कि कोई कैंडिडेट जैसे मान लीजिए कोई यहाँ मिला तो उसी को स्ट्रॉन्ग बेस्ड है। यहाँ पे देखो स्ट्रॉन्ग बेस की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे हो रही है फिफ्टी परसेंट प्लस वन की, यहाँ पे नाइन्टी परसेंट की बात नहीं होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि मॉडरेट है, एक्सट्रीम नहीं है, तो ये भी गुड है। देन नेगेटिव कंपेनिंग कम होगी, देन जो पीपल है वो गुड भी फील करेंगे कि हमने अपनी प्रेफरेंस दे दी कि सबसे पहले हमें ये पसंद है, फिर ये, फिर ये, तो थोड़े आपकी जो चॉइसेस होंगी वो क्या हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी। देन अगर इसके नुकसान की बात करें तो कॉम्प्लिकेटेड तो है, कॉम्प्लिकेटेड है कोई चीज़, देखो कॉम्प्लिकेटेड होती है तभी तो एरर्स होते हैं ना। अगर किसी चीज़ में कॉम्प्लिकेशन ही नहीं है, अगर कोई क्वेश्चन बहुत ईजी है सॉल्व करना तो एरर ही नहीं होंगे, कॉम्प्लिकेशन होंगी तो एरर्स होंगे। नाउ कुछ ये भी आर्ग्यू करते हैं कि ये डेमोक्रेटिक नहीं है क्योंकि एक पर्सन एक वोट की बात होती है डेमोक्रेसी के अंदर। इससे हॉर्स ट्रेडिंग होगी। हॉर्स ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, जैसे कि ठीक है आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसके लिए ओपन कर रहे हो, मतलब दूसरे कैंडिडेट्स के लिए कि ठीक है वोटर्स जो हो सकता है वो मुझे सेकंड चॉइस दे दे, तो इस तरीके से मतलब थोड़ी हॉर्स ट्रेडिंग टाइप, मतलब सट्टाबाजी टाइप, ठीक है, तो थोड़ा इस तरीके से हो सकता है। चलिए अब देखते हैं डेल्टा प्लस एक नया वेरिएंट आया है एंड हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा है कि ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न है, मतलब बहुत ज़्यादा ट्रांसमिट हो रहा है, बहुत ज़्यादा डिसीजेज इससे हो रही हैं, जिससे डेथ होंगी, हॉस्पिटलाइजेशन होंगी एंड uh, मतलब एंड सिग्निफिकेंट रिडक्शन तभी हो सकता है अगर प्रॉपर वैक्सीनेशन वगैरह हो, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, ट्रीटमेंट्स, वैक्सीन्स वगैरह बढ़ाने पड़ेंगे। नाउ जो मीन्स अभी जो वैक्सीन्स हैं उनसे ये जो है वो टैकल करना क्या हो रहा है, मुश्किल हो रहा है। मीन्स इसकी जो ट्रांसमेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, जो लंग सेल्स के अंदर जो बाइंडिंग है, क्योंकि फेफड़ों को बिल्कुल ख़राब कर देता है।
एंड जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, हमने काफ़ी बार पढ़ा है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ इस महीने में, मैंने आपको I think तीन बार पढ़ाया होगा। तो आप डेली अगर रेगुलरली वीडियोस को सुनेंगे तो आपको ज़रूर पता होंगे। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ मतलब जो आ, उसके अंदर लैब के अंदर बनाई जाती हैं, तो वो रिड्यूस हो जाती हैं, ठीक है। तो ये हमारे जो प्रॉब्लम है उससे लड़ने में काम आती हैं। ना ये जो वायरस है ये बार बार अपना जो म्यूटेशन कर रहा है, बार बार अपने आप को चेंज कर रहा है एंड इससे प्रॉब्लम होगी। जो वायरल आर आर एन ए है उसके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, म्यूटेशंस हो रही हैं, वेरिएंट्स हो रहे हैं, कभी सिंगल म्यूटेशन हो जाता है, कभी मैनी म्यूटेशन हो जाती हैं, तो जिसकी वजह से दवाई कौन सी कारगर साबित होगी ये भी डिसाइड करना क्या हो जाता है मुश्किल। जैसे आप देखिए फॉर एग्जांपल ये स्ट्रेन है, ठीक है, ये आरएनए इसको मिले, ये अपने आप को चेंज कर गया। देखो अगर आप यहाँ पे देखोगे ना, यहाँ पे आपको तीन डॉट्स दिखाई देंगे, मैं आपको थोड़ा दूसरे कलर से दिखाती हूँ। ये आप देखेंगे ना, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर आपको तीन डिफरेंट डॉट्स दिखाई देंगे। फिर इसके बाद ये दूसरा बदल गया, फिर इसने अपना आरएनए चेंज कर लिया, अब देखो ये दूसरा बन गया। तो इस तरीके से आरएनए चेंज होता है तो वायरस का बिहेवियर भी क्या हो जाता है, चेंज। Then देखते हैं, तो इस तरीके से ये क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। चलिए, म्यूटेशन मतलब जब वो अपने जो जेनेटिक सीक्वेंस है उसको चेंज करता रहे। जैसे सार्स कोव टू क्या है, वायरस है, तो इसके अंदर जो आरएनए वायरस है, राइबोन्यूक्लिक जो एसिड है, तो वो अपने आप को मॉलिक्यूल्स का जो अरेंजमेंट है उसको चेंज करता है। एंड मीन्स अपनी कॉपीज बनाते वक्त हो सकता है वायरस कोई मिस्टेक भी कर दे, तो ये सब चीज़ें होती रहती हैं इसके अंदर, म्यूटेशन के अंदर। चलिए अब कंसर्न क्या क्या है, तो एक तो ये ध्यान रखिएगा बी वन वन सेवन या फिर जिसको हम कहते हैं अल्फा फर्स्ट, ठीक है, ये यूके के अंदर पाया गया था। Then B one three five one या बीटा जिसको कहें वो साउथ अफ्रीका में पाया गया था। B one four two seven या जिसको एप्सिलन कहते हैं ये कहाँ पाया गया था, यूएस में। तो अल्फा कहाँ का है, यूके का, बीटा कहाँ का है, साउथ अफ्रीका का, एप्सिलन कहाँ का है, यूएसए का। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि B one six one seven two कहाँ है, इंडिया का, यानी कि डेल्टा। तो इस वेरिएंट को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, प्रॉपर हेल्थ एक्शन लेने होंगे, टेस्ट बढ़ाने होंगे, ये नहीं टेस्ट कम करें, टेस्ट कम करेंगे तो सामने नहीं आएगा, सामने नहीं आएगा तो कंट्रोल नहीं हो पाएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको बोलती हूँ ना, आप टेस्ट ज़रूर लगा कर देखिए, टेस्ट ज़रूर करके देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आपको कितना समझ में आया कितना नहीं आया। अगर आप टेस्ट नहीं लगाएंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमें क्या चीज़ें याद नहीं है, तो इसलिए टेस्ट लगाने ज़रूरी हैं, तभी आप कुछ एडिशन मेथड मतलब सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करेंगे, कुछ एडिशन मेहनत करेंगे, वैक्सीन्स एंड ट्रीटमेंट का सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करेंगे। अब इन जो इंडियन ओशियन रीजन है वहाँ पे जो इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर है, मतलब इंफॉर्मेशन वगैरह मिलती रहती है ओशियन के बारे में कि कहाँ पर क्या क्या हो रहा है, मतलब मैरीटाइम अवेयरनेस मिलती रहती है। तो यूके ने एक ऑफिसर को अपॉइंट किया है, तो थोड़ा देख लेते हैं। तो ये 2018 में बनाई गई थी ये ऑर्गेनाइजेशन एंड इसका मेन एम यही है कि मैरीटाइम डाटा मिलता रहे।
21 कंट्रीज़ के साथ लिंकेज है, 22 नेशनल एजेंसीज के साथ। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? गुरुग्राम हरियाणा इंडिया के अंदर है। अब ये जो ऑफिसर होंगे ये फुल टाइम काम करेंगे, ठीक है, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के साथ काम करेंगे, अवेयरनेस बढ़ाने की कोशिश करेंगे। जो इंटरनेट लाइजॉन ऑफिसर्स हैं वो थर्टीन कंट्रीज से हैं, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से भी हैं, जैसे कि Australia, France, Japan, USA and UK fifth country है जो कि एक ILO, this ILO is not international labour organisation, this is international liaison officers, तो यूके फिफ्थ कंट्री बन गई है इसके लिए। चलिए अब देखते हैं tax inspectors without borders programme. तो ये भूटान का प्रोग्राम है जो कि इंडिया के साथ मिलकर लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो इंडिया के साथ भूटान की बाउंड्री लगती है, तो ये 24 महीने यानी कि दो साल का ड्यूरेशन होगा एंड फोकस यही रहेगा कि इंटरनेशनल टैक्सेशन कैसे की जाए, ट्रांसफ़र प्राइसिंग कैसे की जाए। तो यूएनडीपी एंड जो टीआईडब्ल्यूडीबी है उसके साथ this is taxation without borders, ये दोनों मिलकर काम करेंगे कि टैक्स को अच्छे से आ, समझा जाए, टेक्निकलिटीज़ को समझा जाए, स्किल्स को समझा जाए एंड बेस्ट प्रैक्टिसेस को ऑप्ट किया जाए। तो ये क्या है, ये यूएन, अभी हमने वैसे पढ़ा भी है, ये यूएनडीपी एंड ओईसीडी का इनिशिएटिव है, ठीक है। वही टैक्स ऑडिट नॉलेज मिले, स्किल्स मिले, मेन एम यही है कि एक्सपर्ट्स की जो नॉलेज है उसको यूज़ किया जा सके। चलिए अब देखते हैं कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा है कि गूगल जो है वो एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस ना करे, मतलब ऐसा ना करे कि बाकी किसी को कंपटीशन से हटाए, ठीक है। तो ये पाया गया है कि ये लोग क्या करते हैं, गूगल की जो एप्लीकेशंस हो गई तो प्री इंस्टॉलेशन इनके अंदर टेक वो होती है, चीज़ें होती हैं जो कि सेक्शन फोर सबसेक्शन टू को कॉन्ट्रावीन करती है, मीन्स उसके खिलाफ है। क्योंकि सेक्शन फोर क्या कहता है कि आपको अपनी डोमिनेंट पोजीशन का यूज़ नहीं करना है। जैसे मान लीजिए गूगल में आपने लिखा आ, कोई वॉच लिखा तो वो आपको एक ही कंपनी की वॉच दिखा रहा है, ठीक है। तो मीन्स वो अपनी डोमिनेंट पोजीशन का यू, गलत यूज़ कर रहे हैं। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यही कहता है कि अगर सिर्फ एक को ही दिखाएंगे तो बाकी तो कभी कंपटीशन में आ ही नहीं पाएंगे ना, तो इसलिए ये नहीं करना है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है जो इसको इतनी पावर है, तो ये एक्ट 2002 से बना था, मार्च 2019 से ही मीन्स इस, इसने काम करना शुरू कर दिया। तो जब इसके जो चेयरमैन एंड जो मेंबर्स होते हैं वो कौन अपॉइंट करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट। ओके, then देखिए इनके मेन एम यही होता है कि भाई प्रैक्टिस ऐसी आ, काम जिससे कंपटीशन कम हो, ये वो कम करना है एंड जिससे कंपटीशन बढ़े वो बढ़ाना है। मीन्स हर कोई फ्री हो कि अपना ओपिनियन दे सके कंपटीशन के बारे में एंड अवेयरनेस क्रिएट हो सके, ठीक है। तो ये इनके काम होते हैं। पहले देखिए एक होता था MRTP act, monopolies and restrictive trade practices act होता था 1969, उसको हटाकर कंपटीशन कमीशन एक्ट आया था 2002 में। किसकी रिकमेंडेशन पर? राघवन कमेटी के रिकमेंडेशन पर। क्या कहा कि एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स नहीं करने, मतलब ऐसा नहीं करना है कि बाकियों को कंपटीशन से ही हटा दो, अपना डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज यूज नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि उससे कंपटीशन पे फर्क पड़ता है, कंपटीशन होगा। देखो अब जैसे आईएएस है उसके लिए इतना बड़ा कंपटीशन है, तभी तो अच्छे आईएएस अपॉइंट होंगे ना। अगर मान लीजिए कंपटीशन ही नहीं होगा फिर तो कोई भी आईएएस बन जाएगा, तो कंपटीशन होगा तो बेस्ट जो चीज़ होगी वो बाहर निकल कर आएगी। देन देखिए एक रिपोर्ट आई है यूएन क्लाइमेट साइंस एडवाइजर्स की, ये रिपोर्ट है कि जो क्लाइमेट चेंज है वो जो अर्थ के ऊपर जो लाइफ है उसको चेंज कर देगा, स्पीशीज एक्सटिंक्ट होने लगेंगी, बीमारियाँ फैलने लगेंगी, अनलिवेबल हीट होने लगेगी। अभी without air conditioners, without fan, without inverters हम नहीं रह सकते हैं। तो अगर जैसे सी का तापमान बढ़ेगा तो 2050 तक हो सकता है बहुत ही बुरा हाल हो जाए, क्लाइमेट क्राइसिस जो है वो पहले से ही हो जाएगा, फूड इनसिक्योरिटी होने लगेगी, मतलब मिलियंस ऑफ लोग हो सकता है उनको खाना ही ना मिले 2050 तक। 130 मिलियन जो लोग हैं वो पावर्टी के अंदर चली जाए। जो कोस्टल सिटीज़ हैं वो हो सकता है वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो एरिया है वो पानी के अंदर ही सबमर्ज हो जाएँगे एंड वहाँ पे जो जीव जंतु है वो भी मर जाएँगे एंड जो इंसान है उनकी भी डेथ हो जाएगी। वाटर स्कैरसिटी, 350 मिलियन पीपल जो शहरों के अंदर रह रहे हैं वो सूखे की वजह से पानी स्कैरसिटी को फेस करेंगे, टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, तो ये बहुत ही बुरा हाल हो जाएगा। तो UN security council, UN secretary general के जो साइंटिफिक एडवाइजरी बोर्ड है उन्होंने कहा है कि 24 सितंबर 2013 से पहले एक मीटिंग हुई थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेके कि साइंटिस्ट जो है वो मिले। कौन कौन से साइंटिस्ट, जैसे नेचुरल साइंस से रिलेटेड हो गए, सोशल साइंस से रिलेटेड हो गए, ह्यूमन साइंस से रिलेटेड हो गए, कि आप बताइए कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम को टैकल किया जाए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्यूज कैनाल। तो स्यूज कैनाल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है एंड इजिप्ट के अंदर जो आ, मतलब जो स्यूज है वो मैं अभी आपको दिखाऊँगी भी, जो किस तरीके से Mediterranean Sea and Red Sea को कनेक्ट करता है, अफ्रीका को एशिया से अलग अलग करता है। घूम के जाने से अच्छा है अगर आप वहाँ से जाएंगे तो छोटा रूट पड़ेगा एंड 12% जो ट्रेड है वो यहीं से ही होती है। तो ये आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर, ये आप देखिए, ये है आपका यहाँ से ये आपकी रेड सी है, ये आपकी मेडिटेरेनियन सी है, ये आपका इजिप्ट है, ये आपका स्यूज कैनाल है, यहाँ पे आपके वो इजराइल वगैरह है, ठीक है। तो ये आपका स्यूज कैनाल है। चलिए अब देखते हैं पिग्मी हॉक्स। तो पिग्मी हॉक्स कहाँ मिलते हैं? आसाम के मानस नेशनल पार्क में मिलते हैं and they were released by pygmy hog conservation programme चल रहा है।
एंड 2025 तक टारगेट ये है कि 60 पिग्मी हॉग्स हॉग्स को वहाँ पर ले जाया जाए, क्योंकि इनके नंबर्स काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हो रहे हैं, ठीक है। तो इनको मीन्स वहाँ पे ये बने रहे एंड जो पॉपुलेशन जो खो गई है उसको बचाया जा सके। तो ये जो पिग्मी हॉग कंजर्वेशन प्रोग्राम है 1995 में जर्सी यूके की जो Durrell wild life conservation trust है उन्होंने आसाम के गवर्नमेंट के साथ मिलकर एक प्रोग्राम बनाया था कि हम किस तरीके से इनको बचाएँ। तो पिग्मी हॉग जो है वो वाइल्ड पिग्स होते हैं, काफ़ी कम आपको देखने को मिलेंगे हिमालयाज़ की फुटहिल्स में। इंडिया में एंडेमिक है। देखिए पहले होता है एंडेमिक, फिर होता है पैंडेमिक। एंडेमिक मतलब पर्टिकुलर एरिया में फ्यू लोकेशंस के अंदर। तो 250 एनिमल्स हैं, मोस्ट थ्रेटेंड है। अगर हम वैसे बात करें तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, शेड्यूल वन के अंदर आते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। तो ये वो पिग्मी हॉग है, थोड़े थोड़े पिग जैसे ये दिखते हैं। चलिए अब आज का लास्ट टॉपिक देखेंगे, सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडाइंस। तो ये एक आइलैंड कंट्री है, कहाँ पर? कैरेबियन के अंदर। तो जो आपका वेस्ट इंडीज़ है वहाँ पर आपको ये लेसर एंटलीज के अंदर देखने को मिलेगी। एंड कैरेबियन सी जहाँ पे अटलांटिक ओशियन, ये जो आपका नॉर्थ अमेरिका एंड जो साउथ अमेरिका, यहाँ पे आपको एस शेप में जो अटलांटिक ओशियन देखने को मिलती है, यहाँ पे आपकी कैरेबियन सी है, तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगी। एंड कैबिनेट ने यहाँ पर क्या किया है, कैबिनेट ने जस्ट अ मिनट, कैबिनेट ने यहाँ पर एक एग्रीमेंट अप्रूव किया है इंडिया एंड सेंट विंसेंट के अंदर कि जो भी टैक्सेस से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन एंड असिस्टेंस एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं तो वो हम करेंगे। So thank you so much. आज की वीडियो कंप्लीट है। सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स मैं इनसाइट्स आईएएस को ही फॉलो करवा के आपको सभी करंट अफेयर्स करा रही हूँ। आप वहाँ पर क्यूज़ एंड मेंस के क्वेश्चन ज़रूर प्रैक्टिस करके देखें। कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखिएगा। So thank you.